हाय, इस वाली वीडियो में मैं आपको irrigation methods एक्सप्लेन करूंगा। मैं एक्सप्लेन करूंगा डिफरेंट डिफरेंट irrigation methods जो कि इरिगे जो अपनी field में यूज़ होते हैं, ठीक है, अलग अलग कंडीशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। मैं एक्सप्लेन करूंगा ये सारे पॉइंट्स। ओके, मैं एक बार आपको बता दे रहा हूँ मैं कौन कौन से पॉइंट एक्सप्लेन करूंगा। जैसे surface irrigation, drip irrigation, sprinkler irrigation, okay, उसके बाद flooding irrigation, furrow irrigation, contour farming, उसके बाद फ्री flooding, contour flooding और boarder strip flooding, ठीक है, या फिर बॉर्डर स्ट्रिप मेथड बोल लो उसको, बात बराबर ही है। उसके बाद मैं एक्सप्लेन करूंगा check flooding, basin flooding और जिगजैग flooding. ओके, तो बेसिकली ये सारे पॉइंट एक्सप्लेन करूंगा मैं इस वाली वीडियो में। ओके, और मैंने irrigation सब्जेक्ट पे अभी तक जितनी भी वीडियोस अपलोड की हुई हैं, सारी वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उधर से देख सकते हैं अगर आपको देखनी है तो। नहीं तो आप इधर आई बटन पे क्लिक करोगे, आपको इधर भी irrigation सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप उधर से भी देख सकते हो अगर आपको देखनी है तो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो बेसिकली irrigation मेथड तीन तरह के होते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं? पहला होता है surface irrigation, सेकंड होता है sub surface irrigation, या तो इसको drip irrigation भी बोल सकते हैं। ओके, उसके बाद थर्ड होता है sprinkler irrigation. तो हमारा surface irrigation होता है वो तीन में डिवाइडेड होता है। होता क्या, एक तो क्या होता है flooding मेथड, ओके, उसके बाद furrow method, एक और होता है कंटूर फार्मिंग। ओके, जो हमारा flooding मेथड है ना वो दो में डिवाइडेड होता है, एक तो wild flooding और एक controlled flooding. और हमारा जो controlled flooding है ना वो छः में डिवाइडेड होता है। वो कौन कौन से होते हैं? पहला होता है फ्री flooding, सेकंड होता है contour flooding, थर्ड होता है boarder strip flooding, फोर्थ होता है check flooding, फिफ्थ होता है basin flooding और सिक्स्थ होता है zigzag method of flooding. Okay, तो बेसिकली ये सारे पॉइंट मैं इस वाली वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे कैसे हम लोग इन मेथड्स की हेल्प से इरिगेट करते हैं, ठीक है, इनमें डिफरेंस क्या है इन सारे मेथड्स में। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो पहला मेथड क्या है हमारा? पहला मेथड है surface irrigation method. Okay, surface irrigation method, surface irrigation method में बेसिकली क्या होता है कि मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ, आपको समझने में आसानी होगी। मान लीजिए कोई हमारी field है, ठीक है, तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, इसमें बस पानी छोड़ देते हैं, ठीक है, तो और ये ग्रेविटी की हेल्प से क्या है, पूरा field में पानी चला जाता है और हमारी field इरिगेट हो जाती है। ओके, इस मेथड में इतना कुछ करना नहीं पड़ता, ये बहुत ही सिंपल मेथड है। इसकी वजह से ही, ये सिंपल होने की वजह से ही ज़्यादातर यही मेथड इस्तेमाल में लेते हैं लोग। ओके, तो ये पहला मेथड तो ये हो गया हमारा surface irrigation मेथड, ठीक है।
जो surface Irrigation मेथड की ये जो सब पॉइंट है ना, ये मैं आगे एक्सप्लेन करूँगा अभी, ठीक है। अभी मैं एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, एक तो drip irrigation, उसके बाद sprinkler irrigation मेथड, ओके। और अगर आपको ये थ्योरी पढ़नी है ना तो आप अगर वीडियो पॉज करके आप आराम से पढ़ सकते हैं, नहीं तो आप इधर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। मैं थ्योरी पढ़ने में टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, ओके। उसके बाद सेकंड पॉइंट एक्सप्लेन करता हूँ। सेकंड पॉइंट क्या है हमारा, drip irrigation. इसको drip irrigation बोलते हैं या फिर इसको सब surface Irrigation भी बोल सकते हैं, ओके। Drip irrigation मेथड को हम लोग कहाँ इस्तेमाल लेते हैं? Drip irrigation मेथड को मेनली हम लोग उस एरिया में इस्तेमाल लेते हैं जहाँ पे पानी की कमी हो, यानी पानी की शॉर्टेज हो, उस एरिया में हम लोग ज़्यादातर इस drip irrigation मेथड को इस्तेमाल में लेते हैं, ठीक है। इसको हम लोग उधर इस्तेमाल में इसलिए लेते हैं ताकि हम लोग पानी का वेस्टेज जो है उसको रोक सकें, ओके। तो इस वाले मेथड में होता क्या है, drip irrigation में बेसिकली होता क्या है कि हम लोग जो प्लांट है ना, जैसे प्लांट है, ठीक है, उस पर हम लोग ड्रॉप बाय ड्रॉप पानी डालते हैं, ठीक है, ताकि वो धीरे धीरे इरिगेट होता रहे और पानी एक एक साथ इतना जाए भी ना और इतना वेस्टेज भी ना हो, ओके। तो ये तो हो गया हमारा drip irrigation मेथड, ओके। उसके बाद है sprinkler irrigation मेथड, ओके। इस मेथड में बेसिकली क्या होता है, इस मेथड में हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग पानी को है ना स्प्रिंकल्ड कर देते हैं एयर में। इसका मतलब ये आपको सिंपल लैंग्वेज में समझाऊं तो कि हम लोग एक तरह से पानी को फव्वारे के फॉर्म में हवा में छोड़ देते हैं, ठीक है, ताकि जब वो ज़मीन पे गिरे ना तो एक तरह से बरसात के फॉर्म में, जैसे बरसात होती है ना, ऐसे उस फॉर्म में गिरे, ठीक है। उसको हम लोग आर्टिफिशियल रेनफॉल भी बोलते हैं, ओके। तो हम लोग एक तरह से क्या करते हैं, पानी को फव्वारे के फॉर्म में छोड़ देते हैं, ओके, तो हमारा आर्टिफिशियल रेन हो जाती है, ठीक है। तो इस वाले मेथड से एक्चुअली क्या sprinkler irrigation मेथड बहुत सही मेथड है, ठीक है। इससे जो हमारी irrigation जो यील्ड होती है, ठीक है, हमारा प्रोडक्शन जो क्वालिटी बढ़ती है, उससे बहुत फ़र्क पड़ता है sprinkler मेथड से, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा sprinkler irrigation मेथड, ओके। अब मैं आपको सब पॉइंट एक्सप्लेन करता हूँ, जैसे मैंने आपको बताया था ना सब सब surface irrigation मेथड के जो हमारे ये सब पॉइंट हैं, flooding मेथड, furrow method और कंटूर फार्मिंग, ये एक्सप्लेन करता हूँ, ओके। पहला मेथड क्या है हमारा surface Irrigation का, पहला मेथड क्या है हमारा, पहला मेथड है flooding irrigation, okay. Flooding irrigation actually क्या है, बहुत ही पुराना मेथड है, ठीक है, जो एंशिएंट टाइम से क्या है यही मेथड यूज़ होता आ रहा है और आज तक ज़्यादातर flooding irrigation मेथड ही इस्तेमाल लेते हैं लोग, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या करते हैं बेसिकली, वही एक तरह से हमारी जो field होती है, field में बस पानी छोड़ देते हैं हम लोग, ठीक है। ये जो flooding irrigation मेथड है ना, ये ये है ना सबसे पहला मेथड यही था, क्योंकि पहले लोग इतना कुछ जानते नहीं थे फार्मिंग के बारे में, तो बस पानी छोड़ देते थे फार्मिंग irrigation करने के लिए, तो बस ऐसे ही करते थे पहले irrigation, ठीक है। तो flooding irrigation method बेसिकली कहाँ यूज़ होता है? flooding irrigation मेथड ज़्यादातर उसी एरिया में यूज़ होता है जहाँ पे पानी की कोई कमी नहीं होती इतनी, ठीक है। पानी खूब होता है तो field में पानी खूब दे सकते हैं, ओके। तो ये हो गया हमारा flooding irrigation मेथड, ओके। उसके बाद उसके बाद सेकंड पॉइंट क्या है हमारा? सेकंड पॉइंट है surface irrigation मेथड का सेकंड पॉइंट क्या है हमारा? ये furrow irrigation method, okay. Furrow irrigation method में बेसिकली क्या होता है कि हम लोग लाइंस बना देते हैं। आपको एक सिंपल लैंग्वेज में समझाऊँ तो आपको डायग्राम से बता दे रहा हूँ मैं, ठीक है। इसमें हम लोग एक तरह से ये लाइन्स ही बना देते हैं, ठीक है, एक तरह से फर्रो बनाते हैं, ठीक है। तो जैसे कि हमारी पोटैटो की खेती हुई, ठीक है, आलू की खेती हुई, या फिर कॉटन वगैरह या फिर शुगर केन वगैरह, तो बेसिकली हम लोग फर्रो irrigation जो मेथड है ना, हम लोग उधर यूज़ करते हैं, ठीक है। इसमें हम लोग बेसिकली क्या होता है कि पानी ऊपर से डालते हैं, ठीक है, जो ग्रेविटी की, फिर ग्रेविटी की फ्लो से, यानी ग्रेविटी की हेल्प से पानी फ्लो करता है ऊपर से नीचे की तरफ, ठीक है। और इसमें क्या होता है flooding में तो एक्चुअली क्या होता था कि हमारी पूरी field को हम लोग पानी से भर देते थे, ठीक है। इससे क्या हमारा पानी का वेस्टेज भी काफ़ी होता था। लेकिन फर्रो irrigation मेथड में क्या होता है कि सिर्फ या तो वन फिफ्थ से लेके वन सेकेंड यानी हाफ तक field हमारी इरिगेट होती है। यानी सीधी बात यह है कि जितना पानी हमें चाहिए उतना ही पानी इस्तेमाल करते, फालतू का वेस्टेज नहीं होता है इतना फर्रो irrigation मेथड में, ओके। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था ना इसमें इसमें हम लोग स्मॉल चैनल्स वगैरह या फिर फर्रो बना देते हैं, उनकी हेल्प से हम लोग इरिगेट करते हैं field को, ओके। तो ये तो क्या हमारा फर्रो irrigation मेथड। उसके बाद थर्ड क्या है हमारा contour farming. Contour farming method. तो बेसिकली कंटूर फार्मिंग मेथड हम लोग कहाँ प्रैक्टिस करते हैं? हम लोग करते हैं बेसिकली प्रैक्टिस हिली एरियाज में, ठीक है, जहाँ पे स्लोप जो है हमारा वो कम हो रहा हो, ठीक है, यानी हमारा एक तरह से आपको समझाऊं तो फॉलिंग ग्रेडियंट हो, ठीक है, एक तरह से फॉलिंग ग्रेडियंट हो, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं हम लोग, जो हमारी जो लैंड होती है ना, इसको हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप में हम लोग डिवाइड करते जाते हैं, ठीक है, जैसा कि आपको इमेज में दिख रहा है बेसिकली इस टाइप से, ठीक है। तो हम लोग क्या हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप्स वगैरह में, हॉरिजॉन्टल सीरीज वगैरह में हम लोग डिवाइड करते हैं इसको। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग ट्रेसेस बोलते हैं, ठीक है। और हर एक स्ट्रिप के आगे ये जो इसको हम लोग बुंड्स बोलते हैं, ताकि क्या है ये पानी को होल्ड कर सके, ठीक है। यानी तो अपन पानी इधर से डालेंगे तो पानी बह कर नीचे चला जाएगा, तो हम लोग क्या है बुंड्स बना देते हैं आखिरी में। सीधी बात यह है कि आखिरी में जो होता है इन स्ट्रिप्स के आखिरी में हम लोग मट्टी को थोड़ा ऊपर उठा देते हैं ताकि पानी नीचे ना बहे। ओके, तो बेसिकली हम लोग कंटूर फार्मिंग कहाँ प्रैक्टिस करते हैं, ये हिली एरियाज में प्रैक्टिस करते हैं। ओके, तो ये तो गए हमारे flooding irrigation method, furrow irrigation method और कंटूर फार्मिंग। ओके, इसके बाद इसके बाद कौन सा है हमारा, ये हो गए तीनों हमारे। उसके बाद है flooding के अंदर ये दो होते हैं, ठीक है, wild flooding और कंट्रोल flooding. ये मैं आपको इधर ही एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। wild flooding मतलब क्या है कि पानी छोड़ दो, इसकी कोई गिनती नहीं, बस आपने खेत में पानी छोड़ दिया, दैट्स इट, ठीक है। उसके बाद controlled flooding में क्या है, एक तरह से कंट्रोल होता है हमारा flooding पे कि कितना पानी देना है कितना नहीं देना, ठीक है, उस हिसाब से हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। ओके, तो ये छः में डिवाइडेड है, ये सारे पॉइंट मैं अभी एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ आपको। इसमें पहला मेथड क्या है, फ्री flooding, ठीक है, मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रहा फ्री flooding. फ्री flooding में बेसिकली होता क्या है कि जैसा कि मैंने आपको बताया ना अभी कि इसमें हम लोग कुछ नहीं करते, इसमें बस फील्ड होता है, फील्ड में बस पानी छोड़ देते हैं, ठीक है, ना कोई गाइडेंस होता है कि पानी कहाँ जाना है, पानी बेसिकली कहीं भी चला जाता है और पानी जो होता है हमारी फील्ड को इरीगेट कर देता है। इसमें कोई गाइडेंस वगैरह नहीं होती, ना कोई चेक्स वगैरह होते हैं। चेक्स से मेरा मेरा बेसिकली मतलब है कि क्यारियाँ वगैरह, ठीक है, हमारे यहाँ तो क्यारियाँ बोलते हैं, आपके पता नहीं क्या बोलते होंगे। तो बेसिकली इसमें कोई क्यारी वगैरह नहीं होती, तो पानी कहीं भी चला जाता है इसमें, ये ये सारी कुछ नहीं होता क्यारी वगैरह, ठीक है, तो पानी कहीं भी चला जाता है इसमें। तो ये तो हो गया हमारा फ्री flooding मेथड। ओके, उसके बाद है contour flooding. Contour flooding मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया था ना, कंटूर फार्मिंग सेम वही है एक तरह से contour flooding, ठीक है, या तो contour flooding बोलो या कंटूर फार्मिंग बोलो, बात बराबर ही है, ठीक है। contour flooding में जैसा कि मैंने आपको बताया हिली एरिया में प्रैक्टिस करते हैं जहाँ पे स्लोप हो, ठीक है, फॉलिंग कंटूर हो जहाँ पे, ठीक है, और वही हॉरिजॉन्टल जो अपनी अपनी जो लैंड होती है उसको हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, उसको हम लोग ट्रेसेस बोलते हैं। ओके, ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब मैं डायरेक्ट थर्ड पॉइंट पे आता हूँ, boarder strip method. तो बेसिकली इस वाले मेथड में क्या करते हैं, इस वाले मेथड में आपको एक एग्जांपल लेके समझा रहा हूँ, ठीक है। जैसे ये कोई हमारी फील्ड है, ठीक है, इस वाले फील्ड को हम लोग नैरो स्ट्रिप्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है।
Field को स्ट्रिप्स में डिवाइड करने के बाद हम लोग क्या करते हैं, इधर से पानी आता है तो हमारा पानी ऐसे इनलेट करता है, इधर से अंदर आता है और ग्रेविटी की हेल्प से ये पूरी इसको इरिगेट कर देता है। ओके, तो ये तो हो गया हमारा बॉर्डर स्ट्रिप फार्मिंग। इसमें कुछ नहीं करते, बस जो हमारी field होती है उसको नैरो स्ट्रिप्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, और वो ग्रेविटी की हेल्प से पूरी field को इरिगेट कर देता है, ठीक है। इसमें कुछ पॉइंट्स और हैं, ये मैं आपको बता दे रहा वैसे कि जो हमारी जो ये जो लेंथ है ना, ये जो हमारी लेंथ है, ठीक है, ये 300 मीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और ये हमारी एक नैरो स्ट्रिप की जो हमारी विड्थ है वो कित-, कितनी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, हमारी दो-, 20 मीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद कौन सा मेथड है, उसके बाद है check flooding method. Okay, check flooding method में बेसिकली क्या होता है कि इसमें जो हमारी field जो होती है, ये मान लीजिए कोई हमारी field थी, ठीक है, इसको हम लोग जो है ना स्मॉल स्मॉल प्लॉट्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। जैसे कि ये हमारी कोई field है, इसमें हम लोगों ने क्या है ये प्लॉट्स में इसको डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो और हर एक प्लॉट में क्या पानी आता है, इसको इरिगेट, इरिगेट करता है, इस वाले एरिया को एक, जैसे मान लीजिए इस वाले प्लॉट को इरिगेट करता है, जितनी भी हमें डेप्थ चाहिए पानी की उतना हम लोग इरिगेट करते हैं, फिर इस पानी को उधर से बंद कर देते हैं। सिमिलरली ये सारे प्लॉट ऐसे इरिगेट करते हैं। ओके, तो ये था हमारा check flooding method, ठीक है। अगर आपको ये थ्योरी पढ़नी है तो आप वीडियो पॉज करके या फिर स्क्रीनशॉट लेके आप आराम से पढ़ सकते हैं, मैं जल्दी जल्दी एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। ओके, उसके बाद फिफ्थ पॉइंट क्या हमारा, फिफ्थ है basin flooding method. ओके, तो बेसिकली ये basin flooding मेथड है ना, ये check flooding मेथड ही है। check flooding मेथड में क्या करते हैं हम लोग, या तो स्क्वायर या फिर रेक्टेंगुलर शेप में प्लॉट्स काटते हैं। इसमें हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्या है, जैसे मान लीजिए कोई भी field है या फिर कोई गार्डन वगैरह है, बेसिकली ये गार्डन वगैरह में इस्तेमाल होता है ये वाला मेथड, ठीक है। और कोई भी पेड़ वगैरह लग रहा है हमारा, ये सारे पेड़ हैं, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए समझ लीजिए। तो हमारा क्या पानी, अब क्या इन पेड़ों को पानी देना है, तो हम लोग क्या करते हैं, इधर से एक तरह से डिच खोद देते हैं, ठीक है, और हर एक प्लांट में एक सर्कुलर रिंग एक तरह से बना देते हैं, ठीक है। तो जैसे ही हम लोग इसमें पानी फ्लो करेंगे तो सारे प्लांट्स में पानी अपने आप चले जाएगा और वो प्लांट एक तरह से इरिगेट हो जाएंगे, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको बताया ना अभी ये जो प्लांट है, ठीक है, इसमें क्या सर्कुलर ये चैनल होता है ना, ठीक है, तो इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, बेसिन बोलते हैं, ठीक है। तो ये तो क्या हमारा बेसिन मेथड, ठीक है। तो इसमें हम लोग बेसिकली बेसिन मेथड कहाँ इस्तेमाल होता है, ये ज़्यादातर गार्डन्स वगैरह में इस्तेमाल होता है, ठीक है, ताकि हम लोग हर एक प्लांट को पानी दे सकें इस मेथड की हेल्प से, ओके। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट मेथड क्या है हमारा, नेक्स्ट मेथड है zigzag flooding method, okay. Zigzag flooding method में बेसिकली क्या होता है कि हम लोग हमारी field को क्या है कि स्मॉल प्लॉट्स में डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, और इसमें हम लोग पानी जिगजैग मेथड में देते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई हमारे इसको स्मॉल प्लॉट में डिवाइड कर दिया, इधर से हम लोगों ने ये लाइन की थी, लाइन एक तरह से जो बोलते हैं ना कि खेत में मट्टी इकट्ठी कर दी इधर, ताकि हम लोग इधर से इनलेट से पानी आएगा तो ये ऐसे फ्लो करेगा डायरेक्शन में, ठीक है। और जब हमारे डिज़ायर्ड डेप्थ यानी जितनी डेप्थ हमें चाहिए, ठीक है, उस किसी भी क्रॉप के लिए उतनी जब हो जाती है तो इसको इनलेट्स को इधर से बंद कर देते हैं और पानी सिमिलरली दूसरे इधर प्लॉट में चला जाता है, ओके। तो ये तो हो गया हमारा आखिरी मेथड, जिगजैग मेथड, ओके। तो आई होप कि आपको irrigation मेथड समझ में आया, डिफरेंट डिफरेंट irrigation methods कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताएं, ओके। और अगर आपको सजेशन है मैं कि मैं किसी टॉपिक पर वीडियो बनाऊं तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताएं। Thank you so much for watching my video. और आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe to my YouTube channel. Thank you so much, have a great day, bye.